नमस्कार साथियों, और आप सभी का Literature Lovers में बहुत बहुत स्वागत। You all are most welcome. सब बच्चा पार्टी सबने कहा कि कुछ कट ऑफ के बारे में बताइए। मैंने काफ़ी सारी चीज़ें कलेक्ट की, वैसे एक पोल भी लिया था अपने यूट्यूब चैनल पर, आप सभी को पता ही होगा कि एक मैंने पोल लिया था। पोल लास्ट में दिखा दूंगा मैं आपको कि क्या पोल था, और आप भी देखिएगा, अच्छा लगेगा आपको। वैसे बाय the way मैं आपको बता दूं कि जो इंग्लिश की आपकी कट ऑफ जाने वाली है तो जो प्रीवियस ईयर थी उसी के आसपास होगी। ये मतलब मेरी पूरी संभावना है, क्योंकि दोनों शिफ्ट के जो पेपर थे, शिफ्ट वन एंड शिफ्ट सेकंड, दोनों को नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस से जब किया जाएगा तो काफ़ी सारी जो मेरिट है, क्योंकि फर्स्ट मीटिंग की मेरिट अगर काफ़ी अच्छी है, सेकंड मीटिंग की थोड़ी कम है, तो मैं कंबाइंड कह सकता हूं कि आपके लिए एक मेरिट आने वाली। Means you are going to get a merit that is similar और अराउंड होगी, अराउंड फिगर में जो पिछले साल की थी उसी के लगभग आपको मिलने वाली है। बेसिकली देखिए जो आपका रिजल्ट आने वाला है तो रिजल्ट में आपके लिए ऐसा कोई परसेंटेज नहीं दिया जाता कि क्या परसेंट है एक्चुअली में, है ना, कितने परसेंट पर है। आप परसेंटेज भी निकाल सकते हैं आप मेरे इससे कि कितने परसेंट जाने वाली है अराउंड में। यहां पर मैं आपको मेरिट जो है बताने वाला हूं दो टर्म्स में, एक तो क्वेश्चन के टर्म्स में और दूसरा मार्क्स के टर्म्स में, मतलब कितने क्वेश्चंस वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं और कितने मार्क्स, तो वही जो क्वेश्चंस को आप मल्टीप्लाई कर लीजिए टू से तो आपके मार्क्स बन जाते हैं, करेक्ट। तो दोस्तों बेसिकली मैं आपको बता दूं कि ये मेरिट आपकी होने वाली है नेट की और ये मेरिट होने वाली है आपकी जेआरएफ की। बेसिकली आप जो पहला ये कॉलम देख रहे हैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस की, कितने नंबर आपके, जैसे जनरल कैटेगरी के अगर आप कैंडिडेट हैं और अगर आपके बेसिकली जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं दोनों पेपर्स को मिला करके 83 से 86 के बीच में अगर है, एक्सपेक्टेशन आप कर सकते हैं कि अगर 83 से 86 के बीच में अगर आप कहीं पर जाते हैं, 86 और 83 को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे मार्क्स के साथ तो आपको मार्क्स मिल जाने वाले हैं कि ये मार्क्स हैं बेसिकली। इसी तरह ओबीसी कैंडिडेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उनका नेट अगर 78 से 80 क्वेश्चंस के बीच में, आ, मतलब ये मैंने बहुत कम गैप रखा हुआ है और आप देख सकते हैं कि इतना कम गैप है, आपको लगता होगा कि सर आपने तो बिल्कुल छोटा सा गैप रखा हुआ है कि इतने में हो सकता है। बेसिकली इसे आप 80 से 82 भी कर सकते हैं, क्योंकि बस इतनी ही आसपास मेरिट जाने की जो बेसिकली संभावना है मेरे हिसाब से तो वो यही हो सकती है। मैक्सिमम अगर ये जाती है तो आप ये समझिए कि यहां पर आप कह सकते हैं कि 80, 78 से 82 के बीच में अगर आपके क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन इतने सही है, so then you can expect कि यह आपका नेट क्रैक हो सकता है, ठीक है। और बेसिकली ये देखिए जो जानकारी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं ये एक एनालिटिक्स पर बेस्ड है, जैसे हर बार मैं शेयर करता हूं। खैर मैं ये जरूर चाहूंगा कि रिजल्ट आने के बाद एक बार आप कमेंट करें। आज तक की मोस्ट ऑफ the prediction जो है मैंने की है पिछले एग्जाम्स में भी, तो लगभग प्रेडिक्शन सही रहती है मेरी। तो इसके बाद अगर आप एससी कैंडिडेट्स को देखें तो 74 से 78 क्वेश्चंस के बीच में अगर आपके क्वेश्चन सही होंगे तो आप नेट के लिए उम्मीद कर पाएंगे। और 72 से 76 के बीच में जो पैटर्न है वो मैं कह सकता हूं एसटी कैंडिडेट्स के लिए। अच्छा, अब आप ये सोचेंगे कि थोड़ा मेरिट मैंने आगे पीछे क्यों कर दिया। देखिए इसमें थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन मैं मान सकता हूं कि एक दो परसेंट अप डाउन हो सकता है, डाउन तो नहीं होगा, अप ही हो सकता है, क्योंकि मैंने मिनिमम क्राइटेरिया लिया है यहां पर, मैक्सिमम का नहीं। तो मिनिमम क्राइटेरिया के हिसाब से मैं बातचीत कर रहा हूं आप सभी से। मे बी कि आप में से बहुत सारे कैंडिडेट्स को लगेगा कि अरे ये तो काफी कम लग रहा है, लेकिन हाँ ये बात जरूर आप कह सकते हैं कि काफी कम नहीं, थोड़ा सा कम है, हल्का सा। जैसे 70 76 के बीच की बात आती है तो अप्रॉक्सीमेटली ये मेरिट आपके होने की संभावना होगी आपके इंग्लिश सब्जेक्ट में। ऑन the other hand ये मार्क्स मैंने दिए हैं इधर। दूसरी साइड अगर आप जेआरएफ के लिए देखें तो जेआरएफ के लिए मैं उम्मीद करता हूं कि 87 से 90 क्वेश्चन अगर आपके सही हैं तो उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि आपने मैच कर ही लिया है अपनी की को बहुत अच्छे से, तो आप उम्मीद कर सकते हैं कि आप जेआरएफ क्रैक कर जाएंगे, है ना, जनरल कैंडिडेट। और अगर 81 से 86 के बीच में आपका कहीं स्कोर अगर है, है ना, क्योंकि मैंने ये 82 कर दिया है, तो आप बेसिकली इसे भी 82 कर सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि थोड़ी सी मैंने मिनिमम जो क्राइटेरिया लिया है, मिनिमम मिनिमम क्राइटेरिया को फॉलो करने वाली बात आई, तो मैंने मिनिमम क्राइटेरिया आपके लिए लिया था कि मिनिमम क्या हो सकता है बेसिकली। तो 82 से 86 के बीच में मेरी उम्मीद है कि ये मेरिट जा सकती है आपके लिए, कि जो जेआरएफ कैंडिडेट्स के लिए होगी। हाँ, बाकी देखिए जेआरएफ कैंडिडेट्स की जो मेरिट तो मतलब किसी भी मैटर पर फ्लक्चुएट हो सकती है, ये मेरे लिए एक अंदाजे वाली है कि मतलब मैं एक फाइन गेस लगा रहा हूं कि ये हो सकता है। 79 टू 80 मैं इधर एक्सपेक्ट करता हूं कि अगर 79 टू 82 क्वेश्चंस अगर आपके एससी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के हैं, क्योंकि जेआरएफ में थोड़ा सा ये मेरिट जो है इधर हायर रह जाती है, इसलिए हायर रह जाती है कि लिमिट के कैंडिडेट्स को क्रैक कराना होता है, तो ये मैक्सिमम क्राइटेरिया लेकर के भी आप चल सकते हैं यहाँ पर। 73 से 77 क्वेश्चंस के बीच में अगर आपके सही है एसटी कैटेगरी में, तो then आप उम्मीद कर सकते हैं जेआरएफ के लिए। तो बेसिकली ये एक मेरा फाइन गेस है जो मैंने कोशिश की है अपने uh, तमाम सारे एनालिटिक्स को लगा करके। अब तो देखिए ये मैंने बातचीत कर ली। अब रही बात एक थोड़ा सा मैं मैंने जो पोल कराया था अपने यूट्यूब चैनल पर, सो जस्ट मैं आपको थोड़ा उसके साइड में ले चलता हूं, ठीक है। और आ जाइए प्लीज फटाफट से, मतलब समझ लीजिए मैं आपको एक स्क्रीन से थोड़ा बाहर ले चलूंगा और स्क्रीन से बाहर ले चलने का मेरा जो पर्पज है वो बहुत ही क्लियर है। और अभी फटाफट से जो है आ, मैं आपको गूगल बाबा पर ले चलता हूं और मैं दिखाता हूं कि चैनल में मैंने एक पोल करवाया था, उस पोल का क्या रिस्पॉन्स है जो कैंडिडेट्स ने, आप जैसे बहुत सारे विद्यार्थियों ने जो पोल में पार्टिसिपेट किया है, तो पोल का देख लीजिएगा थोड़ा सा आप लोग। ये देखिए, मैंने यहाँ पर S C S T category candidates के लिए करवाया था, है ना, जिसमें से हम सबसे ज्यादा जब देखते हैं कि बच्चे कौन से इसमें हैं जिनमें सबसे ज्यादा बच्चों ने सेलेक्ट किया हो, तो देखिए सबसे ज्यादा अगर सिलेक्शन की बात करें तो 100 क्वेश्चंस पर सबसे ज्यादा बच्चों ने सिलेक्शन लिए हैं, है ना। और इसके बाद दूसरा जो सेकंड लार्ज, मतलब फर्स्ट लार्जेस्ट है 60 प्लस क्वेश्चंस, और दूसरा लार्जेस्ट है अगर आप देखें तो ये जो है 17% 100 क्वेश्चंस। देखिए वैसे मैं आपको बता दूं कि 100 यहां पर सारे शायद बच्चे भूल गए होंगे कि मैंने पूछा क्या है, candidates only your score after answer key match. तो बेसिकली शायद मैंने ये क्वेश्चंस लिखा है, बच्चों ने क्वेश्चंस ना सोच करके डायरेक्टली नंबर्स पर क्लिक कर लिया है, ठीक है, नंबर समझिएगा इनको। बाकी के लिए देखिए दस दस percent, ninety question, eighty, eighteen question and seventy question के लिए तो टेन टेन परसेंट दें। और नंबर ऑफ वोट्स अगर आप देखें कि नंबर ऑफ वोट्स कितने हैं, सो 615 वोट्स हैं S C S T candidates के लिए। देखिए इस डेटा को मैं इस पर मैं निर्भर नहीं कर सकता, इसलिए नहीं कर सकता, डिपेंडेंट नहीं हो सकता, नो, क्योंकि यहां पर बेसिकली बच्चों ने जो सिलेक्शन दिया है वो थोड़ा मुझे ऐसा लगता है कि ये कहीं ना कहीं एक रॉन्ग सिलेक्शन है। इधर ओबीसी कैंडिडेट्स को भी थोड़ा आप लोग देख लीजिएगा, तो ओबीसी कैंडिडेट्स को चलिए मैं मान लीजिए 80 सिलेक्ट कर लेता हूं, तो फटाफट देखिए इसका आंसर आ जाएगा, बाय the way पोल आ जाएगा। मैंने 80 सिलेक्ट किया, 661 वोट्स हैं बेसिकली, और 60 क्वेश्चन वाले सबसे ज्यादा कैंडिडेट हैं। इसके बाद अगर आप देखें 70 क्वेश्चंस वाले 14%, 13 और 15%, और इसके बाद इधर देखें 18% जो है 100 प्लस क्वेश्चंस वाले। देखिए एक्चुअली में मैं कभी नहीं ये समझ पाता कि पता नहीं बच्चे कैसे सिलेक्शन करते हैं। जैसे हमने पोल डाला, बच्चों ने पता नहीं कैसे आंख बंद करके सिलेक्शन कर देते। जैसे 100% जो 100 प्लस क्वेश्चंस है, 100 प्लस क्वेश्चंस का मतलब 200 मार्क्स है ना, और इतना मतलब एक लेंदी स्कोर मुझे नहीं लगता कि पॉसिबल था एग्जाम को देखते हुए जहां तक। तो ये बच्चे मतलब 50 क्वेश्चन उनके सही होंगे, 100 मार्क्स बनते हैं, तो डायरेक्टली सेलेक्ट कर लेते हैं कि 100 प्लस पर हम हैं। बेसिकली ये मुझे ऐसा लगता है यहाँ पर, है ना। बाकी 60 प्लस क्वेश्चंस में देखिए सबसे ज्यादा वोटिंग है, तो ये डेटा आपके लिए ओबीसी के लिए आया था। इसके बाद देखिए जनरल कैटेगरी का भी मैंने डेटा लिया, 525 वोट्स है। मैं भी किसी पर एक वोट कर देता हूं, मान लीजिए मैंने 60 पर अभी क्लिक हो गया धोखे से। देखिए यहां पर 60 प्लस क्वेश्चन वाले 40% है, 70 प्लस वाले देखिए 12 है, और इसके बाद 80 प्लस 17 और 90 प्लस 12% है, और 100 प्लस 19% है। तो मतलब यहां पर भी आपको काफी अच्छा दिख रहा है स्कोर, है ना।
तो क्या इस डेटा की अगर माने तो इस डेटा की अगर आप माने तो मैं बताऊं आपको तीनों कैटेगरीज के या चारों कैटेगरी कह दीजिए, इन चारों कैटेगरीज के डेटा की अगर माने तो आप सीधे कह सकते हैं सरल शब्दों में कि जो मेरिट जाने वाली है वो हंड्रेड जाने वाली है, हंड्रेड प्लस या हंड्रेड क्वेश्चंस कह लीजिए, है ना। क्यों? क्योंकि नाइनटीन परसेंट देखिए ये बनता है, नाइनटीन परसेंट है ना, और इधर अगर आप देखें एटीन परसेंट ये बनता है और सेवनटीन परसेंट ये बनता है। साफ है कि जो है मेरिट जाएगी हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि बच्चों से सिलेक्शन कम ही आता है। खैर मैं आपकी आपके टैलेंट पर कोई संदेह नहीं कर सकता और संदेह करना मेरा बेकार भी है अगर मैं कोई संदेह करूं आपके टैलेंट पर, और करना भी नहीं चाहिए। लेकिन हाँ, जब भी कभी जैसे पोल होता है तो थोड़ा सावधानी के साथ सिलेक्शन जरूर देना चाहिए। तो मेरे अकॉर्डिंग गाइड जो मैंने आपको बताई है कि एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ आपकी हो सकती है वो मैं ये फाइन गेस के थ्रू कह सकता हूं कि ये मैं उम्मीद करता हूं बेसिकली कि ये हमारे बच्चों की कट ऑफ हो सकती है, जो मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है। अब कितने परसेंट ये रिलायबल है, तो आप इसे रिलायबल मान सकते हैं, है ना। एक फाइन एक्सपीरियंस है और एक अच्छा एक्सपीरियंस आपका भी रहा है। आपने हमेशा देखा होगा मेरिट आसपास आसपास इतनी ही जाती है, हर बार की ही मेरिट जाती है। अब नहीं कहा जाता कि कुछ एक्स्ट्रा टैलेंट अगर आ गया हो तो फिर अलग चीज़ हो सकती है। So thank you so much मेरे साथ बने रहने के लिए, और ऐसे ही बने रहिए, सीखते रहिए Literature Lovers के साथ। जय हिंद, जय भारत।